जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्याय दस विभूती योग श्लोग 11 तेशाम येवानुकंपार्धं अहम अज्ञानजं तमहा नासयामी आत्मभावस्थो ज्ञानदी पेना भास्वता वूम गीता चारे श्रीक्रिष्न परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को विभूती योग सिखा रहे हैं परमात्मा कहे रहे हैं अर्जुन मैंने कहा है कि जो लोग एकाग्र और अनन्य भक्ती से मेरी पूजा करते हैं उन्हें मैं तेव्य ज्ञान और अपना स्पस्ट स्वरूप यानि बुद्धी योग प्रदान करता हूँ हाला कि मैं उन भक्तों को मेरी महिमा का पूरी तरह से अन्भव करने के लिए मेरे स्पस्ट स्वरूप का पूरी तरह से अन्भव करने के लिए और क्या करूँगा, वा यह है कि मैं उन भक्तों के लिए पुन्ड अनुख रह और सनेह के साथ उनके मन में प्रवेश करूँगा और उन में मेरे बारे में ऐसा संपूर्ण अज्ञान पैदा करूँगा अर्जुन, मैं उनके रुदय में ग्यान का दीपक जलाऊंगा और उनकी अज्ञान के कारण भोग, भोतिक वाद और वाशना के सभी अंदकार नश्ट कर दूँगा जैसे श्रीक्रिष्ण परमात्मा अपने भक्तों के प्रती स्नेय की पराकास्टा प्रदर्शित कर रहे है दिव्य ग्यान, प्रदान करने के अलावा, श्रीक्रिष्ण परमात्मा हम सभी को आस्वस्त कर रहे हैं कि वेश अपनी महिमा और पुर्ण प्रसंटा के साथ, अपने स्वरूप का अन्भव करने के बीच आने वाले सभी बादाहों को भी दूर कर देंगे श्रक्रिष्ण परमात्मा हम पर अपना स्नेह बरसा रहे है श्रक्रिष्ण परमात्मा के हमारे पती जो प्रेम है उसे याद करते हुए और पहचानते हुए आईए हम पूरे दिल से श्रक्रिष्ण परमात्मा के स्नेह का आनंद ले और केवल श्रक्रिष्ण परमात्मा की पूजा करें आए हम उस ज्ञान के दीपक के लिए पात्रत अर्जत करने का प्रयास जारी रखें जिसे श्रक्रिष्ण परमात्मा हम में जलाएं और आए हम श्रक्रिष्ण परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रूप में दोहराने का प्रयत्म करें श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है स्रीकृष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इने अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आईए हम सभी श्रीकृष्ण की सुंदर चहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद कानभव करें यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूंगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूंगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूंगा और आपको नमस्कार करूंगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके शब्द मामे कम सरणम रजा याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा किये है और आशिरवाद दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रतान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अब परिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रती दिन श्रीमन नारायन को या वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वैक कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे श्रीमन नारायन करिशे वचनम तव जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार कारे करूँगा सर्वं श्रीक्रिष्णार पन्नास्तू जै श्रीमन नारायन तेशाम येवानुकंपार्धं अहम अज्ञानजं तमहां नासयामी आत्मभावस्थो ज्ञानदीपेन भास्वता वूम् तेशाम येवानुकंपार्धं अहम अज्ञानजं तमहां नासयामी आत्मभावस्थो ज्ञानदीपेन भास्वता स्रीमन नारायना करिष्ये वचनं तवा सर्वम्श्री कृष्णार्प नमस्तू जै श्रीमन नारायना जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आएए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायनस्त्रम का पाठ करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनस्त्रम वेबसाइट पर जाएं और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और इमेल प्रादान करें आपके द्वारा प्रादान की गई इमेल पर आपको नारायनस्त्रम प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायनस्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भक्तों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायनस्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्णु सहस्त्रनाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्तरम प्राप्त करें जैश्रीमन नारायन